CHATRA में नक्सल विरोधी अभियान पर निकली सीआरपीएफ 190 बटालियन और जिला पुलिस बल के जवानों की संयुक्त टीम की प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के साथ रविवार को मुठभेड़ हो गई। रीजनल कमेटी सदस्य अरविंद भुइयां और सब जोनल मनोहर गंजू दस्ते के साथ सुरक्षा बलों की हुई मुठभेड़ में एक जवान को गोली लगी है। मिली जानकारी के अनुसार प्रतापपुर कुंदा थाना क्षेत्र के सिकित बलही जंगल में सुरक्षा बलों और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हुई। गोली लगने से घायल जवान सीआरपीएफ का है, जिसकी पहचान चितरंजन के रूप में हुई है। बेहतर इलाज के लिए घायल जवान को हेलीकॉप्टर से रांची भेजा जा रहा है। अत्यधिक बारिश के कारण हेलीकॉप्टर लैंडिंग में परेशानी हो रही है। मुठभेड़ स्थल पर दल बल के साथ SP Rakesh Ranjan, CRPF 190 battalion commandant Manoj Kumar और एसडीपीओ अविनाश कुमार पहुंचे। मुठभेड़ में शामिल सीआरपीएफ के असिस्टेंट कमांडेंट मनीष कुमार और थाना प्रभारी विनोद कुमार समेत जवानों से घटना की जानकारी ली। जानकारी के अनुसार खुद पर सुरक्षा बलों को भारी पड़ता देख जंगल का लाभ उठाकर नक्सली भाग निकले। मुठभेड़ के बाद जंगल की घेराबंदी कर जवान इलाके में सर्च अभियान चला रहे हैं। कई नक्सलियों को भी गोली लगने की सूचना है, हालांकि इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। News Wing के लिए CHATRA से धर्मेंद्र पाठक की रिपोर्ट।